आज़ादी की लड़ाई में भी पहले बुगल बिगुल फूकने वाले मंगल पांडे जी हमारे ही समाज से। सर, सात नवंबर को गांधी मैदान से एक नया इतिहास लिखा। आपाधापी लगी है कि रामविलास पासवान, सुशील मोदी, नीतीश कुमार या लालू यादव का जूता पहले कौन उठा के अपने सिर पर रख ले कि हमको टिकट मिल जाए। इसी आपाधापी में लोग पड़े हैं। आज भी फुटपाथ किनारे टेंट डालकर, तिरपाल डालकर रात गुजारने वाले सब के सब दलित ही क्यों हैं? आज भी गांव में भेड़ बकरी सुअर चराने वाले दलित ही क्यों हैं? आज भी मंदिरों के आगे स्टेशन पर भीख मांगने वाले सब दलित क्यों हैं? आज भी रिक्शा ठेला चलाने वाले सौ में से निन्यानवे दलित क्यों हैं? इसका मतलब उन तक आरक्षण का लाभ नहीं पहुंच रहा।
नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आप देख रहे हैं live cities. देखिए, आज हमारे न्यूज़ रूम में हैं भूमिहार ब्राह्मण एकता मंच के संस्थापक आशुतोष कुमार जी। आशुतोष जी, आपका स्वागत है। आशुतोष जी एक नई क्रांति पैदा कर रहे हैं समाज के लिए और अगले 7 नवंबर को, मतलब 7 नवंबर 2019 को, कुछ ही दिनों बचे हैं, Patna के गांधी मैदान में एक बहुत बड़ा महाजुटान होने जा रहा है भूमिहार ब्राह्मणों का। ये सामाजिक आंदोलन है और आशुतोष जी से हम बात करेंगे कि ऐसे आंदोलन की जब जाति तोड़ने की बात चल रही है, क्या जरूरत आ पड़ी है, और तब भी जब इस राज्य से वैसे लोगों का सत्ता में अब स्थान नहीं रह गया है जो भूरा बाल साफ करने की बात करते थे, तो आशुतोष जी 7 नवंबर को आप कौन सा हिसाब किताब फरियाने जा रहे हैं सरकार से?
सर, चाहे वो हमारी राजनीतिक हिस्सेदारी की बात हो या सामाजिक हिस्सेदारी की बात हो या शिक्षा में जो हमें जो पढ़ने का जो अधिकार दिया गया है, मौलिक अधिकार, उससे जो वंचित रखा जा रहा है, बहुत लंबा चौड़ा हिसाब किताब है सर, और उसकी लिस्ट बहुत लंबी है और उस दिन पूरी लिस्ट जारी की जाएगी गांधी मैदान से।
जी जी। जी। जी जी। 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 जी जी। अच्छा।
और आज तक का जो ये समाज दानवीर कर्ण की तरह दान करता गया, आज तक हिसाब नहीं मांगा, चाहे हम कांग्रेस के साथ रहे हों चाहे बीजेपी के साथ रहे हों।
हाँ। जी। जी।
इनकी जो भी रैलियां, सभा सम्मेलन हुए, उसमें भीड़ जुटाने से लेकर और इनके कुर्सी, समियाना और टेबल बेंच लगाने तक की जिम्मेवारी हमारी रही।
जी। जी जी।
चुनाव के टाइम में बूथ पर लाठी गोली खाने की और चलाने की जिम्मेवारी हमारी रही।
जी जी।
इनके लिए चौक चौराहों पर, चाहे सोशल मीडिया पर या पत्रकारिता के माध्यम से माहौल क्रिएट कराने की जिम्मेवारी हमारी रही। और बावजूद इसके जब चुनाव की बारी आती है तो दलित, पिछड़ा, मुसलमान की बात होती है, हमारी बात नहीं होती है। हम यह नहीं कहते कि दलितों की बात क्यों कर रहे हैं, इस देश के संसाधन पर जितना अधिकार हमारा है उतना ही अधिकार अन्य वर्गों का भी है। लेकिन हमारे समाज में भी गरीबी है, इस बात को स्वीकारना पड़ेगा उन्हें। और अगर स्वीकार नहीं कर रहे हैं तो मेरे साथ हमारे राजनेता, हमारे नीतीश जी चलें दिल्ली रेलवे स्टेशन के बाहर जो सुलभ शौचालय लिखा हुआ है, वो तमाम जो शौचालय सफाई कर्मी हैं वो मैथिली ब्राह्मण है, तो वो बताएं कि ये दलित कर्म से दलित हैं कि नहीं है, इनको सरकारी सुविधाओं का लाभ मिलना चाहिए कि नहीं चाहिए।
जी। मैथिली ब्राह्मण है मतलब आप कह रहे हैं कि चर्चा पर्चा खर्चा चुनावों में भूमिहार समाज और ब्राह्मण समाज देता रहा है, लेकिन आज उनकी हिस्सेदारी को सीमित कर दिया गया, नगण्य कर दिया गया।
नगण्य कर दिया।
और हमने कई चुनाव में देखा कि आपकी हिस्सेदारी जिस समाज की आप बात करते हैं वो कम होती जा रही है। अभी पिछले ही चुनाव में देखा कि जहानाबाद भी आपके हिस्से से चली गई, पहले मुजफ्फरपुर चला गया। तो आप जो कह रहे हैं गरीबी की बात करें, गरीबी सभी समाज में है, तो आपकी मांग यह है कि सवर्ण समाज की हिस्सेदारी भी, राजनैतिक हिस्सेदारी हो या आर्थिक भागीदारी हो, दोनों की बात होनी चाहिए। तो जो ये बातें होती रहती, आप किसको सुनाना चाहते हैं? अभी तो सरकार आपकी है जिसके साथ आप खड़े होते हैं।
हमारी प्रतिबद्धताएं ये है सर कि हम लोग देश और राष्ट्र को सर्वोपरि मानते हैं और राष्ट्र हमारे लिए सर्वोपरि है।
जी,
और आज नहीं है, आज़ादी की लड़ाई में भी पहले बुगल बिगुल फूकने वाले मंगल पांडे जी हमारे ही समाज से थे।
बिल्कुल।
तो हम लोग पराधीनता को भी स्वीकार नहीं किए। और दूसरी बात कि जब देश की बात आती है तो हम अपना हित भूल जाते हैं और देश हित की बात करने लगते हैं। लेकिन अब तो जो परिस्थितियां बन रही है, हर रोज़ हमारे विरुद्ध सरकार में नीतियां बनाई जा रही हैं, हमें रूट लेवल पर कमज़ोर किया जा रहा है।
जी।
सवर्ण रूपी पेड़ का जड़ रोज खोदा जा रहा है और गर्म पानी डाला जा रहा है और उसको ढक दिया जा रहा है।
जी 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 जी
तो ये पेड़ सुखाने का जो प्रयास है, तो ये सरकार, चाहे वो बिहार सरकार रहे, चाहे केंद्र सरकार रहे, या जो भी राजनीतिक दल हैं या जो भी राजनेता हैं, उन्हें इस बात को समझना होगा कि हम इस देश के समाजवाद के रूट लेवल पर रहे हैं और अगर किसी पेड़ की जड़ें सूखेंगी तो पत्तियां भी हरी नहीं रहेंगी।
जी। जी।
देश में अन्य स्थितियां बहुत विकट हो जाएंगी देश की, इसलिए जड़ को सुखाने का काम न करें अगर पूरे पेड़ को हरा रखना है तो।
तो पेड़ सुखाने वाले को आप आग लगाने चले हैं,
पेड़ सुखाने वाले को कम से कम गर्म पानी डालने से तो रोकना जरूरी है,
मतलब उनको जिंदा करने चले हैं कि आपकी ताकत क्या है, यह एहसास कराने चले हैं।
एहसास कराना जरूरी है। चूंकि पिछले गांधी मैदान का हमने जब इतिहास खंगाला, तीस वर्षों का देखा सर, बिहार में भूमिहार ब्राह्मणों के अलावा कोई ऐसी जाति नहीं बची जिस जाति ने अपने समाज का शक्ति का एहसास, अपने वोट बैंक होने का एहसास राजनीतिक दलों को नहीं करवाया Patna के ऐतिहासिक गांधी मैदान में।
जी, जी जी।
लेकिन हम लोग अब तक नहीं करा पाए। शायद यही वजह है कि हमारे समाज को, ब्राह्मण समाज को, भूमिहार समाज को महज एक वोट के रूप में देखा जाता है, वोट बैंक के रूप में नहीं देखा जाता।
मतलब अब इस तरीके से समाज जिंदा हो रहा है या समाज को आप नेतृत्व करने की कोशिश कर रहे हैं कि उसे वोट बैंक के रूप में ही नहीं समझा जाए, उसकी ताकत को समझा जाए और उसकी हिस्सेदारी को दी जाए।
निश्चित रूप से सर, देखिए इस लोकतंत्र की विडंबना यह है कि अब इसका मायने बदल चुका है, अब ये भीड़ तंत्र में स्थापित हो चुका है।
मोबोक्रेसी।
जी, जो भीड़ दिखाएगा, जो संख्या बल दिखाएगा, उसी की बात नेशनल मीडिया में होगी, उसी की बात विधानसभा में होगी, उसी की बात लोकसभा में होगी और उसी की बात चुनावी घोषणा पत्रों में की जाएगी।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो हमारा समाज तो कभी भीड़ में चलने वाला समाज नहीं रहा है सर।
लेकिन अब अब समय की मांग है कि अब संगठित होकर अपने अधिकारों के लिए आवाज़ उठानी पड़ेगी।
आपका समाज तो आगे चलता रहा है। जी। जी।
और हम तो आपके चैनल के माध्यम से, क्योंकि बिहार झारखंड के नंबर वन आप यूट्यूब चैनल या सोशल मीडिया पर आपने एक क्रांति लाया है अपने चैनल के माध्यम से, तो हम आपके चैनल के माध्यम से भी समाज के उन तमाम लोगों से निवेदन करना चाहेंगे जो किसी दल, किसी पार्टी के विचारधारा से जुड़े हों।
जी। जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी। जी।
अब वो आपकी अपनी राजनीति है, वो आपके अपने जगह पर, हमें उससे कोई परेशानी नहीं। लेकिन पार्टी, मेरा इतना ही मानना है कि आज आप कांग्रेस में हैं, कल बीजेपी में जा सकते हैं, यानी कि आप अपनी सुविधा के हिसाब से अपनी पार्टी कभी बदल सकते हैं, लेकिन सुविधा के हिसाब से अपनी जाति नहीं बदल सकते।
सही बात। जी।
और आपके जाति को जाति के हिसाब से टारगेट किया जा रहा है, सरकारी सुविधाओं से वंचित रखा जा रहा है। तो आपसे निवेदन यही होगा कि जब जाति की अधिकारों की बात हो तो पार्टी के झंडा को पीछे छोड़िए और जाति के झंडा को बुलंद
मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि भूमिहार और ब्राह्मण समाज का जो नेचर और सिग्नेचर है वह बदलना नहीं चाहिए, उसे एकजुट करने के लिए आप आगे आ रहे हैं।
निश्चित रूप से। जी
तो 7 नवंबर को क्या होने जा रहा है गांधी मैदान में?
सर, सात नवंबर को गांधी मैदान से एक नया इतिहास लिखा जाएगा और उस दिन का इतिहास जो भूमिहार ब्राह्मणों के लिए लिखा जाएगा वो शायद सवर्ण अक्षरों में लिखा जाएगा।
जी। जी।
और जिस हिसाब से व्यापक जन समर्थन, आशीर्वाद, सहयोग प्राप्त हो रहा है समाज के बीच में जाने से, इस बात को कहते हुए कहीं कोई अतिशयोक्ति महसूस नहीं हो रही है कि अब तक के पिछला सारा रिकॉर्ड गांधी मैदान अपना तोड़ेगा।
तोड़ेगा।
जी, आगामी सात नवंबर को।
अच्छा, इसके लिए कैसी तैयारी चल रही है? आप जिलों में भ्रमण कर रहे हैं, आपने तो लाठियां भी खाई हैं, कई मुद्दों पर लाठियां खाई हैं, आपके साथी जेल गए हैं जब सवर्ण आरक्षण का मुद्दा आया, तो अब तैयारी कैसी चल रही है और जिलों में जब आप परिभ्रमण कर रहे हैं तो क्या रिस्पांस मिल रहा है?
सर, तैयारी हम लोग ना तो पॉलिटिकल बैकग्राउंड से हैं और, और ना ही उद्योगपति घराने से हैं, तो हम लोग कोई कमिटमेंट नहीं कर रहे हैं कि हम आपको गाड़ी देंगे, ये सुविधा देंगे, ये व्यवस्था देंगे, ये कमिटमेंट नहीं।
हाँ, अभी आपने कहा कि ब... जी। जी।
लोग खुद ही आगे आकर हिस्सेदारी ले रहे हैं।
जी।
आज भी हमारा समाज इतना सक्षम है सर कि अगर वो अपने अपने घर से दो पहिया और चार पहिया वाहन निकाल दे तो पूरा Patna भूमिहार ब्राह्मणों से ही पट जाएगा।
आपके समाज में तो किंग महेंद्र और संपदा सिंह भी, वासुदेव सिंह भी हैं, सक्षम तो है ही।
जी, सक्षम तो बहुत लोग हैं सर, लेकिन लेकिन वो चुनाव के समय बस सेल्फ के लिए ही काम करते हैं।
जी।
अगर समाज के प्रति अपनी छोटी सी हिस्सेदारी, छोटी सी भागीदारी, छोटी सी जिम्मेवारी निभा दें तो शायद नब्बे के दशक में समाज के इज्जत, आबरू, जर जोरी जोरूर जमीन की रक्षा के लिए मगध, शाहाबाद और Patna कमिश्नरी के चौदह जिलों में जिन लोगों ने अपना कदम आगे बढ़ाया, समाज की इज्जत बचाने के लिए आगे आया, आज उसमें से अट्ठारह अट्ठारह पंद्रह पंद्रह वर्ष से लोग जेल में हैं।
जी।
कई ऐसे हैं जो शहीद हो गए, उनकी बच्चियां तीस तीस वर्ष की हो गई, उनकी शादी नहीं हो पा रही है, उनके बच्चों की पढ़ाई नहीं हो पा रही है, उनकी ज़मीनें परित हैं। अगर ये चाह जाते, अपना थोड़ा सा नज़र इस ओर घुमा देते तो शायद समाज के लिए इतना बड़ा बलिदान देने वालों की बच्चियां आज कुंवारी नहीं रही।
आशुतोष जी, आपने बात करी जर जोरू जमीन की, तो मतलब ताकत की बात कर रहे हैं, जो हमारे यहाँ पुरानी कहावत है कि जिनके पास ताकत होती है वही जर जरूर जमीन को सुरक्षित को सुरक्षित रख पाते हैं।
जी जर ज़रूर ज़मीन ज़ोर जी।
तो मैंने देखा कि पिछले, यदि मैं चुनावों का विश्लेषण करता हूं और चुनावों में भागीदारी, क्योंकि बिहार जब भी बात होती है जाति की बात जरूर होती है, क्यों ऐसा क्यों हुआ कि आपकी हिस्सेदारी कम होती चली गई?
सर कुछ तो हमारे प्रतिनिधियों ने भी हमें कमज़ोर किया है, हमारे ही प्रतिनिधियों ने।
आपके ही प्रतिनिधियों ने। जी,
रामविलास पासवान से हम क्यों अपेक्षा रखेंगे? वो दलितों की बात कर रहे हैं और दलित के नेता हैं, वो खुद को साबित भी करते हैं और इसीलिए अपने ही सरकार पर दबाव भी बनाकर S C S T act जैसा अध्यादेश लाने पर मजबूर करते हैं।
सही बात है। जी। जी।
केंद्र में मंत्री रहते भर में उपेंद्र कुशवाहा पूरे बिहार में कुशवाहा महासभा के बैनर तले आयोजन करते हैं।
जी।
बिहार के कृषि मंत्री रहते भर में प्रेम कुमार Patna के गांधी मैदान में कुछ चंद्रवंशी महासभा करते हैं।
जी।
यहाँ तक कि पिछले 28 अगस्त को Patna के सर्किस मेमोरियल हॉल में नोनिया कानू जैसे तीन चार जातियों का सम्मेलन था, जिसमें मुख्य अतिथि राज्यपाल महोदय थे।
राज्यपाल भी शामिल होते हैं। जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
इस देश के प्रधानमंत्री लाल किला से अपने आप को तेली बोलने से परहेज नहीं करते।
बिल्कुल।
इस देश में देश के प्रथम नागरिक राष्ट्रपति का भी चुनाव अब जाति देखकर किया जा रहा है।
जी जी।
ऐसे में हमारे नेता अगर अपने समाज की बात नहीं करें तो ये तो अलग विडंबना है। इसका मतलब आप समाज को कमजोर कर रहे हैं।
तो आपकी जाति में तो इतने बड़े बड़े नेता हैं, giriraj sngh और किनके किनके नाम लें?
सर समस्या यह है कि हमारे समाज के जो नेता हैं वो चुनाव के टाइम में भूमिहार और ब्राह्मण रहते हैं, चुनाव के बाद कोई भाजपाई हो जाते हैं, कोई कांग्रेसी हो जाते हैं और कोई हिंदू के नेता हो जाते हैं, कोई सेकुलर हो जाते हैं।
हाँ जी, तो इन्हें कैसे ठीक करेंगे आप?
आज हम जानते हैं आप जिनका नाम लिए गिरिराज बाबू का, वो स्पष्ट कह दें कि मैं भूमिहार कोटे से मंत्री नहीं हूं।
जी। जी।
वो हिंदू कोटे से मंत्री नहीं है, वो भूमिहार कोटे से मंत्री बनाए गए हैं।
बिल्कुल।
और अगर अपने आप को भूमि हिंदू का नेता स्थापित करने में या प्रूव करने में लगे हुए हैं तो तब तक हम नहीं मानेंगे कि आप हिंदू के नेता हैं जब तक आप नवादा, बेगूसराय और जहानाबाद जैसा सीट खोजिएगा।
जी।
अगर आपको हिंदू का नेता बनना है तो एक बार किशनगंज कटिहार से चुनाव जीतकर दिखाना होगा।
किशनगंज और कटिहार से चुनाव जीतकर दिखाना होगा।
जी
तो आप किशनगंज कटिहार की बात कर रहे हैं, आप तो मुजफ्फरपुर और जहानाबाद अपनी सीट छोड़ते जा, चले जा रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है?
सर, ऐसा इसलिए हो रहा है कि समाज की ताकत जब तक हमारे प्रतिनिधि नहीं पहचानेंगे, हमारे प्रतिनिधियों को भेजा जाता है संसद में कि आप हमारी बात कीजिए या विधानसभा में, और वो जाकर समाज को कमजोर वहां दर्शा रहे हैं, यानी कि उनको सामाजिक मंच पर आने में समस्या होती है, समाज की बात उठाने में समस्या होती है।
जी। जी।
आपाधापी लगी है कि रामविलास पासवान, सुशील मोदी, नीतीश कुमार या लालू यादव का जूता पहले कौन उठा के अपने सिर पर रख ले कि हमको टिकट मिल जाए। इसी आपाधापी में लोग पड़े हैं।
जी।
समाज की ताकत अगर एहसास अगर नरेंद्र मोदी जी को या अमित शाह जी को होता कि वर्तमान जो उस समय के तत्कालीन जो सांसद थे 2019 चुनाव से पहले जहानाबाद के, अगर ये एहसास अमित शाह जी को होता कि इनको टिकट नहीं देंगे जहानाबाद से, तो ये निर्दलीय लड़के डेढ़ लाख वोट ला सकते हैं, हमारी जमानत जब्त करवा दे सकते हैं।
जी। बिल्कुल।
ये एहसास अगर होता अमित शाह के भीतर तो शायद जहानाबाद भी इस बार हमारे हाथ से नहीं जाता।
जी जी।
लेकिन वो जानते हैं, अमित शाह जी इतना बड़ा खोपड़ी लेकर बैठे हैं तो जमीनी सर्वे करवाते हैं कि कौन से नेता का क्या वजूद है। उनको पता था कि ये वर्तमान में टिकट अगर इनको नहीं मिला तो जमानत तक नहीं बचा पाएंगे, और वही हुआ।
मतलब आप कहना चाहते हैं कि जो जूता पकड़ने की राजनीति आपके समाज में, मतलब भूमिहार ब्राह्मण समाज में आ गई है, यदि इसे जब तक नहीं छोड़ेंगे तब तक आप अपने गर्व से पुराने दिनों को वापस नहीं ला सकते हैं।
जी। निश्चित रूप से हमारी भागीदारी घट रही है सर। हम लोग कभी किंग मेकर की भूमिका में थे और आज पिछलग्गू की भूमिका में आ गए।
जी। कभी किंग भी थे।
किंग भी थे, किंग मेकर भी रहे और अब पिछलग्गू की भूमिका में।
हाँ जी। अच्छा।
तो निश्चित रूप से जिस समय किंग थे, जिस समय किंग मेकर रहे, तो तब तक हमें हमारे समाज की शक्ति का एहसास रहा।
जी।
और शक्ति का एहसास करना पड़ेगा सर, ये कोई हमारे हमारे द्वारा कही गई बात नहीं। थोड़ा सा बीस साल पीछे जाना है। जो काम आज भारत सरकार नहीं कर पा रही है, अपनी पूरी ताकत और पूरी तंत्र झोंक रखी है भारत से नक्सलवाद को समाप्त करने में, फिर भी भारत के आधे से ज्यादा राज्यों में नक्सलवाद आज भी चरम पर है।
सही।
दंतेवाड़ा में एक एक दिन में बावन चौवन सैनिक शहीद हो जा रहे हैं।
जी।
कुछ ना कुछ तो खास भूमिहार ब्राह्मणों में थी, जो साठ साल के बुजुर्ग ने ठान लिया तो चार साल के दरमियान चार साल संघर्ष किया और मगध, शाहाबाद और Patna कमिश्नरी के चौदह जिलों से नक्सलवाद का सफाया कर दिया।
आप परमेश्वर सिंह की बात कर रहे हैं।
जी, मुखिया जी की बात कर रहा हूँ।
जी, मैंने ही पहला इंटरव्यू उनका भी किया था।
जी हाँ, देखा था हमने।
जी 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 जी। तो फिर ये जो बात आ रही है, तो आप जो सात नवंबर की रैली होने जा रही है, आप क्या ललकारेंगे लोगों को, क्या मांग करने जा रहे हैं, कैसे आप लोगों को एकजुट करेंगे? क्योंकि आपके यहाँ तो अपने ही में इतनी लड़ाई है, anant singh, सूरजभान सिंह, ललन सिंह, अखिलेश सिंह, giriraj sngh, सच्चिदानंद राय, सीपी ठाकुर, कोई किसी को नेता मानने को तैयार ही नहीं है,
सर, लड़ाई दरअसल अब समाज ही किसी को मानने के लिए तैयार नहीं है।
समाज ही किसी को मानने को तैयार
अब अपने में क्या लड़ेंगे, समाज ही मानने के लिए तैयार नहीं है।
नहीं। जी।
कभी एक समय था कि इन्हीं नेताओं को जितवाने के लिए हमारा समाज अपने जेब से पैसा खर्च करके गांव-गांव घूमकर इनके लिए वोटर कार्यकर्ता तैयार करता था, इनके लिए बूथ पर लाठी गोली खाता भी था और चलाता भी था।
जी।
और आज वही युवा है और वही समाज है कि बिहार के दो सौ से अधिक गांव में गेट, बैनर गेट पर ही जो गांव का द्वार होता है वहीं लग चुका है।
जी।
किसी भी पार्टी के फॉरवर्ड नेता का हमारे गांव में प्रवेश वर्जित है। कारण क्या रहा? आप पंजा लेकर आए, जाति के नाम पर समाज ने आपको वोट कर दिया। आप कमल लेकर आए, आप तीर ललटेन झोपड़ी, यहाँ तक कि हंसुआ हथौड़ा लेकर आए, वहां पर भी समाज ने आपको जाति के नाम पर सपोर्ट किया। आपकी औकात चलने की साइकिल पर नहीं थी, समाज ने आपको हेलीकॉप्टर तक पहुंचाया। लेकिन आज समाज की स्थिति है कि हम सड़क पर उतर कर आंदोलन कर रहे हैं, लाठी खा रहे हैं, आपका चोंच नहीं खुल रहा, तो समाज तो अब, अब वो पराकाष्ठा की हद तक जा चुका।
तो ये चोंच खुलवाने के लिए आप सात नवंबर को सरकार से क्या मांग करने जा रहे हैं, क्या कौन सा प्रस्तावना लेकर आ रहे हैं जिससे ये समाज जो है फिर से अपना गौरव वापस कर सके, या मुकाबले में जो राजनीतिक लड़ाई है, जो सत्ता की लड़ाई है, जो समाज की लड़ाई है, जो आर्थिक लड़ाई है, उसमें कैसे बराबरी आ सकता है?
सब सबसे मूल मंत्र है सात नवंबर को मैसेज जो देना है हमें,
जी जी।
कि जो एक आम अवधारणा बनी हुई है कि भूमिहार ब्राह्मण एक नहीं हो सकते।
जी।
सुने हो गांव में देहात में कहावत कि बाभन और या ब्राह्मण और बैंक को तराजू पर नहीं तोला जा सकता।
हाँ, सही बात है सर। जी।
तो ये अवधारणा जो बनी हुई है लोगों के मन में, उसको तोड़ना है, उस मिथक को तोड़ना है और एक संदेश देना है कि जब हमारे साथ अन्याय होगा, हमारे साथ हमारे अधिकारों का हनन होगा, तो हम उठ खड़े होंगे और हमारी संख्या बल जितनी होगी उतने संख्या बल के साथ, पूरी ताकत के साथ हम अपनी आवाज़ को बुलंद करेंगे।
जी। जी। अच्छा। जी। तो हम उठ खड़े होंगे। जी। जी।
एक बात और है सर कि हमारा समाज चाहे ब्राह्मण हो या भूमिहार हो, ये मायावती और जीतन राम मांझी का जाति नहीं है।
सही।
इसका एक एक बच्चा कम से कम दस दस वोट का ठेकेदार होता है, चाहे वो दोस्त का हो, रिश्तेदार का हो, बनिहार का हो या यार का हो।
हवा बनाता है। जी।
तो पाँच लाख की संख्या में सात नवंबर को Patna के गांधी मैदान में जी कम से कम संख्या बल बढ़ सकती है।
पांच लाख की संख्या। अच्छा। जी।
अभी तक के जो अनुमान हमें मिला है, जो अब तक जो गांव का हमने दौरा किया, कम से कम पाँच लाख की संख्या में रहेंगे।
जी। कितने जिलों का भ्रमण कर चुके हैं आप?
बिहार के अड़तीस जिला में से हमने अब तक पैंतीस जिलों का भ्रमण किया और तीन जिला जो बाकी हैं वो कल से ही लगातार अभी कंटिन्यू है। और झारखंड के सात जिला, उत्तर प्रदेश के पाँच जिलों में, दिल्ली एनसीआर के गुड़गांव, नोएडा, गाजियाबाद, फरीदाबाद और दिल्ली सेंट्रल में, यहाँ हमने समिति का भी विस्तार कर लिया है जी।
अच्छा, देशव्यापी कर रहे हैं आप।
स्टेट में मतलब हरियाणा में भी हम लोगों का कार्यक्रम होता है, मध्य प्रदेश।
अच्छा, ये भूमिहार ब्राह्मण फाउंडेशन की सदस्यों की कुल संख्या कितनी हो गई है?
सर अभी तक हम लोग सक्रिय ग्राउंड से लेकर और सोशल मीडिया तक कम से कम साढ़े आठ लाख सक्रिय जी सक्रिय सदस्य हम लोग के साथ जुड़े हुए जो काम।
साढ़े आठ लाख लोग। जी। तो उस दिन आप अपने जो जाति के ठेकेदार हैं उनको भी क्या कोई संदेश देने जा रहे हैं?
सर उनके उनसे हम निवेदन ही करेंगे, जो बात निवेदन करेंगे, चूंकि वो भी हमारे समाज से हैं और समाज ने कुछ उन पर भरोसा किया तभी वो आज हमारे जाति के, वो चाहे वो ठेकेदार कह लें, चाहे नेता कह लें, चाहे जो कह लें, उनसे निवेदन करेंगे कि समय की मांग को समझिए, समय की नज़ाकत को पढ़िए।
निवेदन ही करेंगे। जी।
अब अब अगर आप समाज की बात नहीं कीजिएगा, समाज की उद्देश्यों को, समाज के चाहत को अगर दरकिनार कीजिएगा, तो निश्चित रूप से आने वाले समय में समाज आपको दरकिनार कर देगा।
समाज दरकिनार कर देगा।
जी, आज भी इनके पास मौका है, आज भी समाज के लिए अगर आवाज़ उठाएंगे तो निश्चित रूप से समाज इनको वही प्रतिष्ठा और वही सम्मान देगा।
जी। अच्छा, नीतीश कुमार की सरकार से आप क्या क्या अपेक्षाएं रखते हैं या नरेंद्र मोदी की सरकार से आप क्या क्या अपेक्षाएं रखते हैं जिनसे आप संतुष्ट हो जाएं?
सर अपेक्षा तो यही रखेंगे कि आप अगर चाहते हैं कि वास्तव में साठ साल कांग्रेस से बहुत परेशान रही है देश, सब लोग कांग्रेस को कोसते थे, आप भी अगर कांग्रेस को कोस रहे हैं, आज भी कोस रहे हैं, तो आज तो आपकी सत्ता है, आज तो कोसने की जरूरत नहीं है।
जी।
आज आप जिस प्रकार से थर्टीन पॉइंट रोस्टर के पक्ष में अध्यादेश, विपक्ष में अध्यादेश लाए या S C S T act के पक्ष में अध्यादेश लाए, आज आपको चाहिए कि एक बार आप विचार करवाइए और सर्वे करवाइए कि जातिगत आरक्षण से आज तक कितने प्रतिशत दलित लाभान्वित हुए हैं।
और अगर लाभान्वित हुए हैं तो इस देश से गरीबी स्तर के नीचे जीने वाले लोगों की संख्या बढ़ती क्यों जा रही है, घट क्यों नहीं रही? आज भी फुटपाथ किनारे टेंट डालकर, तिरपाल डालकर रात गुजारने वाले सब के सब दलित ही क्यों हैं? आज भी गांव में भेड़ बकरी सुअर चराने वाले दलित ही क्यों हैं? आज भी मंदिरों के आगे स्टेशन पर भीख मांगने वाले सब दलित क्यों हैं? आज भी रिक्शा ठेला चलाने वाले सौ में से निन्यानवे दलित क्यों हैं? इसका मतलब उन तक आरक्षण का लाभ नहीं पहुंच रहा। आप वहां तक लाभ पहुंचा
वो तो मांग कर रहे हैं जितनी जिनकी जनसंख्या उतनी हिस्सेदारी, इससे क्या होने वाला है?
तो उस इससे हिसाब से, लेकिन कुछ भी हो जाए आप सौ प्रतिशत आरक्षण दे दीजिए, लेकिन जिनको ये मालूम ही नहीं कि आरक्षण कौन से चिड़िया का नाम है, उसको क्या आरक्षण का लाभ मिलेगा सर?
जी। जी। सही बात है।
उनके बच्चों को पता ही नहीं स्कूल का मुंह किधर से है, स्कूल में जाना क्यों है।
अब तो आपके बच्चे भी जो गरीबी हैं उस कारण स्कूल नहीं जा पा रहे हैं।
निश्चित रूप से सर, बहुत
आपने जैसा बताया कि सुलभ इंटरनेशनल के बाहर जितने लोग मिलेंगे या काम करने वाले लोग मिलेंगे वो मैथिल ब्राह्मण होते हैं या ब्राह्मण होते हैं।
जी जी।
और यह बात भी आ रही है कि सवर्णों में गरीबी स...
और भी ज़्यादा सर, आप दिल्ली रेलवे, दिल्ली, गुड़गांव, नोएडा, गाजियाबाद, सूरत, बंगाल कहीं चले जाएं, कोई भी सिक्योरिटी एजेंसी ऑफिस के अंदर घुस जाइए, उसका रजिस्टर खोल लीजिए, सौ सिक्योरिटी गार्ड का अगर उसमें नाम लिखा होगा तो अस्सी नाम उसमें शर्मा, तिवारी, सिंह, शुक्ला यही होंगे सर, यानी सब के सब ब्राह्मण।
जी। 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 तो सात नवंबर के बाद की रणनीति क्या होगी आपकी?
सर सात नवंबर को तो हम लोग यही बात करने जा रहे हैं
इसके बाद कोई राजनीतिक आंदोलन
सर। निश्चित रूप से भागीदारी हमारी सुनिश्चित करनी होगी विधानसभा में मैक्सिमम संख्या में, विधानसभा में, लोकसभा में जब तक हम अधिक से अधिक संख्या में नहीं रहेंगे तब तक हमारे समाज के लिए योजनाएं नहीं आएंगी, तब तक हम बात नहीं करेंगे।
विधानसभा में? जी।
लेकिन वैसे लोग जिसको अपने आप को ब्राह्मण या भूमिहार कहने में शर्म महसूस नहीं होता हो, गर्व महसूस करता हो, और जो अपने समाज की बात को प्रमुखता से राजनीतिक पटल पर और सामाजिक पटल पर भी रख सके, वैसे लोगों को विधानसभा तक पहुंचाना बहुत जरूरी है।
जी। जी। जी।
इसके लिए समाज जो आदेश करेगा, फिलहाल हम समाज का दूध, ये देहात में कहावत है, अगर आपके पास दूध होगा तो पड़ोसी अपने आप दही लेकर जोरन जमाने चला आएगा।
जी। समाज का दूध, बिल्कुल बिल्कुल।
तो समाज एक जो आम अवधारणा बनी थी कि हम एक नहीं हो सकते, पहले एक होकर मैसेज तो दें। पाँच लाख की संख्या में हम एक होकर गांधी मैदान में संगठित होकर पहुंचते हैं तो निश्चित रूप से जो आज हमारे वोट को बपौती या मजबूरी समझ रहा है उसको पचास लाख वोट का नुकसान होता दिखेगा।
तो देखिए, ये Ashutosh Kumar जी हमारे साथ थे, जो सात नवंबर को Patna के गांधी मैदान में एक बड़ा सम्मेलन और पहली बार भूमिहार ब्राह्मण सम्मेलन, और दावा किया जा रहा है कि पांच लाख से अधिक लोग शामिल होंगे और सरकार से हिसाब करेंगे। तो ये जो इतना बड़ा आयोजन हो रहा है, इस पर हम लगातार नज़र बनाए रखेंगे और आगे क्या चल रहा है, Ashutosh Kumar का मूवमेंट क्या चल रहा है, ये किस दिशा में जाता है और क्या ये हासिल कर लेते हैं। तो इन सारी गतिविधियों पर, चूंकि बिहार, मैंने शुरुआत में ही कहा कि देखिए बिहार में कोई भी आंदोलन या बिहार में कोई भी राजनीति बगैर जाति के नहीं होती है, चाहे आप जितनी आलोचना कर लें कि जातिवाद तोड़ना है, लेकिन जब राजनीति की बात आती है, मैं इस बात से सहमत हूं जो Ashutosh Kumar जी ने कहा कि कोई ये कहता है कि वे हिंदू होने के कारण मंत्री बनाए गए हैं, वह इससे ज़्यादा महत्वपूर्ण इस बात के लिए कि वो जाति की हिस्सेदारी के कारण मंत्री बनते हैं। तो 7 नवंबर की रैली पर हमारी लगातार नज़र बनी रहेगी, हम इसे कवर भी करेंगे। आप देखते रहिए Live Cities को। यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।